तर दोस्तों आज मैं लेकि आया हूं आपको यूफ अपार्टमेंट सेक्टर 6 द्वार का जो न्यूली वर्क किया हूँ फ्लैट है थ्री बेड्रूंग का तो यह बाहर का में गेट है मैं आपको दिखा रहा हूं और टाइल की फ्लोरिंग हो रखे और इसमें लिफ्ट है एक तो आप चाहिए बना लो चाहिए बना लो आप देख सकते हैं काफी अच्छा लगड़ी का काम किया हूँ और अंदर चलते हैं अभी आप फ्लैट के अंदर यह बाइट किया बाइस में देख सकते हैं यह बाल को नीए काफी अच्छे है आप यह बाल कुनी भी रखिया और इसमें गलास भी लगा रखा कि इसमें आप मच्छर वच्छा वगर ऐसे बचने के लिए पूरा वो दे रखा इसमें जो जाली भी दे रखिए ना अगर आपने सी से खोलने हो और मच्छर से बचाव करना हो तो इसे पर लागा दो बागी बिन कट यह बना हुआ इसमें आपको भी ड्रैंग रूम यह पू कि यहां से देखते हुए चलते हैं और यह बुद्धा यह स्टेचू थोड़ा सा एक मूर्ती को नाविया लगा रखिए काफी अच्छी लग रही है अभी मैं आपको दिखाता हूं इसका किचन किचन वी काफी अच्छा काम किया हुए किचन में भी आप देख सकते हैं कि इसमें और जहगवार के समय पॉइंट वने हुए है अब इस लैप वगरा के लिए पूरा अबना यहां पर यह पॉइंट दे रखे हैं यह अपना उसके लिए कि चिमनी वगरा लगाई जा सके यहां पर अब इसको खुलकर अलका सा देखें कैसा है काफी अच्छा काम गिया हुआ है इसमें फिर भी देखता है यह इसा मां रखने के लिए पूरा बनाए हुआ है और यह इसमें यह भी चोटे मुटे समान दो रखे जाके हैं इसके लिए बनाए है मॉडलर किचन है और बड़े समान रखने के लिए पॉइंट बनाए हुए है इधर भी है स्टोरेज का पूरा ध्यान रखागा यहां चिमनी का पॉइंट है यह जब इधर चिमनी वगरा लग जाएगी और आपका यहां चूला आ जाएगा इस सब्सक्राइब कि अबरतन हो गरा के लिए अधेख सकते हैं खाफी अच्छा है मैं चिंक के साथ बनाया हुआ है फॉल सीलिंग अगरे इसमां इधर ड्राइंग रूम में विक वी और फ्लोरिंग के अंदर आप देख सकते हैं फ्लोरिंग होई है और इसके साथ से ही एक बालकुनी हो रहा है अधनों गरत होने में इस्तवाल होने के लिए पाने के इसके लिए यह देख देखते हैं और यहीं से आपको पार्क भी दिखाए दिखाए दे रहा हुगा चोटा बच्चों आप कहलने के लिए एक ऊपन इस अब बात्रूम है इसका इसमें टॉलिट इसमें फिटिंग जै अच्छा किया हुआ है इसमें फ्लोरिंग भी काफी अच्छी इसके और दिवारों पर बीजो इन्हों ने टाइस लगा रखें वह काफी अच्छी फॉल सेलिंग भी की वी इसमें यह बैडरूम इसका आप देख सकते हैं और यह बैडरूम से टैच है ट्वालेट जो मैं आ आपको भी दिखाया ता वुड़न का भी काफी अच्छा काम किया हुआ है है और यह फ्लोरी फैन है रूम साइज काफी अच्छा है डबल बैड अना हाम से आए और सपेस बंता है इसका अलमारी देखते है अन्वारी का साइज अच्छा है यह च्छी है काफी अच्छे रहाई है कि गद्दें सर्दियों में जो कपड़े हो जाते हैं उसके रखने के लिए स्पेस चाहिए होता है वह है इसमें और एक बाल्कॉने हो रहा है तर बाल्कॉने भी काफी अच्छे है अब यहां से निकाफ दूसरे वाले बेडरूम के तरफ चलते हैं यह है ड्राइंग रूम से उते वे अभी हम इसके आगई डूसरे बेडरूम में इसमें भी काफी अच्छा काम किया हुआ है फॉल सेलिंग और फ्लोरिंग जो है वही सेम है जो ड्राइंग रूम में है और यह इसके साथ ट्यूलेटर इसके नदर भी जैगवार के फिटिंग्स हैं काफी अच्छा काम किया है इसमें भी पॉइंट बना रखे हैं गीजर वगरा लगने के लिए कि यह को अधर के सारी चीज है इसके इंदर है यह स्टोरेज के लिए है बात्रूम के अंदर जो अपने समाम रखना हो इदर यह बना यह बन गया इदर इस तरह प्लस और भी कुछ चोटा मुटा समाम रख सकते हैं और हम इसके अलमारी भी देखते हैं रूम का साइज तो दग्री मॉट्स के जैसे हैं और इसलिकी फैन वाइट कलर का फैन दे रखा है मैंचिंग के साथ अलमीदा का साइज गाफी अच्छा है इस स्लाइडिंग वाले डोरेंस के यह अलमारी है इसके लिए घराई ठीग है कि मीचे का भी स्टोर इस्ट्रील है अब इदर का देखते हैं अब यह अच्छी अब हम चलते हैं इसके तीसरे बेड्रूम में काफी बड़ा है कि फॉल सिलिंग इसमें दिया हुआ है वाइट कलर का से मेन है अलमारी भी देगी है इसका च्छोटा सब इससाई है यहां पर भी अपना को टेबल होगारा लगा के अपना स्टुदि श्टुदि करने के लिए कर सकते है और यह अलमारी देखते हैं इसकी स साइस ठीक है पहले बैडरोम में जो साइस रालमारी का वहीं साइज इसका भी देख सकते हैं इसका अच्छा कुड़ा होगा है इसके ट्राइंग की तरफ बाप सी चलते हैं यहां पर पैनल वगरा पाइनल बोर्ड बना रखा है यहां पर टीवी वगरा लगा सकते हैं और एल शेप का इसका द्राइं-ड्राइंग रॉंब भी काफी बढ़ा है इसका इसे और ड्राइंग रूं के साथ ही वड़िवाल को नी है अज लौरिंग काफी अच्छी है तो यह बिल्कुल सेंटर में है अगर हमें दोला कुमा से आना है तो भी रूरूट के तरफ को जाना तो भी पास पड़ेगी और यहां इसके बिल्कुल सोसाइटी के बाहर ही रिक्सा स्टैंड वगरा भी मिलता है मैट्रो स्टेशन यहां से एक क्लोमेटर होगा जो सेक्टर 11 और 10 का मैट्रो स्टेशन लगता है और सेक्टर 6 और 10 की मार्केट बिल्कुल वाक्यवला है 200 मीटर की दूरी भी है और लोकल शॉपिंग कॉम्प्लेक्स एक छोटा सा यहां पर लेस्टी है जो 200 मीटर ही होगा वो भी थोड़ी दूर पर यह बैंक मार्केट सब कुछ यहीं पर है और मेट्रो शेशन थोड़ा सब होगा सुसाइटी के अंदर पार्क भी है पार्किंग की विवस्ता है काफी अच्छे नीटन क्लिंग सुसाइटी है तो यदि आप आए तो आपको फ्लैट देखेंगे सुसाइटी घूमेंगे तो आपक बागी जो मैंने दिखा सकता था मैं बता सकता तो मैंने वीडियो में आपको दिखाया है अच्छा है काम किया है और नया वर्क है और रेल टू मोव है तो मेट्रो मार्केट सब कुछ नहीं है अबाउट इसके बिल्कुल तो किरिपा करके आप विजिट करिए फ्लैट करिए मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरू करिएगा बहुत बहुत धन्यवाद आप